व्यूवर्स, अभी हम सिस्टर मिशेल जो हैं, जो हॉस्पिटल में ड्यूटी कर रही हैं कोविड नाइन्टीन में और फ्रंट लाइन पर होकर काम कर रही हैं, तो हम अपने चैनल Masiha tv की तरफ से उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए आए हैं। तो आए हम सिस्टर मिशेल से मिलते हैं। हेलो,
गुड इवनिंग।
अंदर आ सकते हैं?
जी बिल्कुल, आइए, welcome.
आज हम व्यूवर्स सिस्टर स्टाफ मिशेल जो है हम उनके साथ हैं, जो इस अफरा तफरी के दौर में कोविड नाइन्टीन में बड़े जोश और जज्बे के साथ जो है हॉस्पिटल में अपनी खिदमात को फ्रंट लाइन होकर सरंजाम दे रही हैं और इतनी कम उम्री में खुदावंद ने इन्हें बड़ी बरक़ात से नवाजा है। इसी सबब आज हम इनके साथ हैं और हम अपने चैनल Masiha tv की तरफ से इन्हें खराज तहसीन पेश करेंगे, इन्हें अवार्ड पेश करेंगे। इससे पेशतर कि हम इन्हें अवार्ड पेश करें, हम कुछ इनसे पूछेंगे और इनसे जानेंगे कि वहाँ पर क्या खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। जी सिस्टर मिशेल।
मसीह में सबको सलाम। मेरा नाम मिशेल है और मैं S I U T hospital में एज अ स्टाफ नर्स अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हूँ। और जैसा कि सिस्टर ने बताया कि हम लोग फ्रंट लाइन हैं, तो जितना भी पैरामेडिकल स्टाफ फ्रंट लाइन है उन सभी को बस मैं यही बोलना चाहूँगी कि सभी मतलब खुदा पे यकीन रखें, खुदा सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और मतलब सेव रखे खुदा सबको। इसके अलावा मैं अपनी आवाम से ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि घरों पे रहें और सेव रहें। इसके अलावा हैंड हाइजीन का बहुत ख्याल रखें, अपनी डाइट का ख्याल रखें, एक दूसरे से डिस्टेंस मेंटेन करें। और जितना भी हमारा स्टाफ है उसको मैं यही बोलना चाहती हूँ कि खुदा जो है हमारे साथ है और खुदा ने हमें चुना है, हम खुदा के चुनीदा लोगों में से हैं कि अगर खुदा ने हमें ये मौका दिया है कि हम अपनी खिदमात सर अंजाम दें तो हमारे लिए ये फ़ख्र की बात है और हमें अपने डर को साइड पे रख कर जो है अपनी खिदमात को सर अंजाम देना चाहिए। Thank you.
बेशक व्यूवर्स, स्टाफ मिशेल ने बहुत अच्छी बातें की कि हमें अपने आप को सेफ़ रखना है, क्योंकि हम ख़ुद ही अपने आप को सेफ़ रख सकते हैं अगर हम एहतियात करें, और एहतियात बहुत ज़रूरी है। और कलाम मुक़द्दस के अंदर भी देखें तो हमें ये सारे साइंस मिलते हैं कि हमें किस तरह से अपने आप को मुसीबतों से, परेशानियों से महफूज रखना है। बस हमें खुदावंद पर ईमान रखना है और ईमान रखने के साथ साथ अपने आप को जो है वो खुदावंद की पनाह में देना है, उसकी मुहाफ़ज़त में देना है और अपने आप को सिक्योर करना है, अपने घरानों को घरों से कम निकलना है। और इसी के साथ साथ खुदावंद के हजूर दुआ करनी है और तौबा करनी है ताकि खुदावंद का जलाल हमारी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो सके। व्यूवर्स, हम सिस्टर मिशेल एंड अनुषा से जो एक गीत सुनेंगे, खुदावंद ने बड़ी खूबसूरत आवाज़ से इन्हें नवाजा है, इनके वसीला से हम एक गीत सुनेंगे।
तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी, तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी, मैं जद भी मैं जद भी पुकारा तू सुनदा मेरी, तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी, तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। जेड़ा रोगी तेरे कोल इक वारी आ गया, ओ बीमारियां तो छुट के रिहाई पा गया। जेड़ा रोगी तेरे कोल इक वारी आ गया, ओ बीमारियां तो छुट के रिहाई पा गया। तू ते फजलां दे नाल अपने फजलां दे नाल, तू ते फजलां दे नाल अपने फजलां दे नाल, ओदी झोली भरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी, तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। पावें बुरियां रूहां पावें लश्कर होवन, तेरी अग नाल सड़ के ओ सारे मरन। पावें बुरियां रूहां पावें लश्कर होवन, तेरी अग नाल सड़ के ओ सारे मरन। कर देंदी ए तबाह, कर देंदी ए तबाह, तेरी अग दी छड़ी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी, तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। तेरा खून मेरी हरदम हिफाजत करे, तेरी आवाज तेरी सिताइश करे। तेरा खून मेरी हरदम हिफाजत करे, मेरी आवाज तेरी सिताइश करे। मेरे गीतां दे विच, मेरे गीतां दे विच तेरी रचना भरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी, तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। Thank you.
Thank you so much viewers. आपने सुना, खुदावंद ने बड़ी खूबसूरत आवाज़ से इन्हें नवाजा है और इनके गाने से हमने बरकत को हासिल किया। तो खुदावंद इन्हें इसी तरह बढ़ाए और अपने नाम और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। आमीन। व्यूअर्स, हमारे पास एक छोटी सी बच्ची हैं अनेबिया विक्टर, जो हमें कलाम मुक़द्दस में से आयत सुनाएंगी।
मरकुस पहला बाब उसकी तीसरी आयत। बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है, खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। आमीन।
God bless you.